तो अभी जो आज जो हम लोग टॉपिक चालू करने वाले हैं, इसका पहले के टॉपिक से कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। एंड देखो FRM में क्या है ना, ये Financial risk management है, तो आपको ये समझना पड़ेगा पैसा मतलब कि नंबर्स। तो मैथ्स बेसिक्स और स्टैट्स बेसिक का Classes हमने इसीलिए इतना एक्सटेंसिवली डाला है कि ओवर टाइम आपका थोड़ा सा क्वांट जो है वो थोड़ा सा इजी हो जाए। क्वांट अगर आपका इजी हो जाएगा ना तो आपको कंफर्टेबल लगेगा एग्जाम देते टाइम, ठीक है। तो अभी जो हम लोग करने वाले हैं, हम मैं आपको ना इसका नोट्स पूरा एकदम प्रॉपर वे में लिखवा दूंगा एंड हम लोग फिर इसका एमसीक्यू सॉल्व करेंगे टॉपिक वाइज। तो चलिए आइए हम लोग चालू करते हैं। तो सबसे पहले आप हेडिंग लगाइए Valuation and Risk Models। मैं इसका प्रॉपर आपको पूरा नोट्स लिखवाऊंगा, ठीक है। अभी आप ये चीज समझ लो, आज जो मैं आपको बताने वाला हूं ना, ये पूरा FRM का कोर है। इसका नाम है VAR। VAR मतलब क्या होता है? Value at risk. VAR क्या है ना, अपना एक मेजर है। VAR अपना एक risk measure है। अब रिस्क मतलब क्या होता है? सब लोग अपना कैमरा ऑन करेंगे क्लास में। शिवम, रोहित, करीमा, गुंशा एंड यश, सब लोग अपना कैमरा ऑन करके क्लास में बैठेंगे। तो VAR क्या है? Value at risk. अब आप एक चीज समझना, measures of investment risk जो होते हैं ना, measures of investment risk में बहुत सारी चीजें आती हैं, बहुत सारी चीजें, जैसे कि एक आपका आता है मीन। मीन मतलब क्या होता है? ऑन एवरेज मैं कितना रिटर्न कमाऊंगा। Standard deviation, standard deviation का मतलब क्या होता है? Standard deviation का मतलब होता है कि ऑन एवरेज, ऑन एवरेज मेरा जो रिटर्न है वो कितना फ्लक्चुएट करेगा। Standard deviation का मतलब क्या होता है? ऑन एवरेज मेरा जो रिटर्न है वो कितना फ्लक्चुएट करेगा। वो कितना फ्लक्चुएट करेगा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अगर मान लेते हैं मेरे फर्म का एवरेज सेल्स है 50 करोड़, तो ये तो मेरा मीन हो गया। और अगर मान लेते हैं standard deviation है 20 करोड़, तो इसका मतलब क्या है? ऑन एवरेज मेरा जो फर्म का जो सेल्स रहेगा वो 30 से 70 करोड़ के बीच में रहेगा, वो 30 से 70 करोड़ के बीच में रहेगा, ठीक है। तो ये मेरा हो गया standard deviation. ऐसे ही standard deviation is a measure of risk, वैसे ही VAR होता है, value at risk. Value at risk को हम लोग एक परसेंटेज में डिनोट करते हैं। इसका इंटरप्रिटेशन समझना, मैं आपको बोलता हूं 95% VAR is 30 crore, इस लाइन का मतलब समझिएगा, 95% VaR is 30 crore। इसका मतलब है VaR मतलब क्या, लॉस। VaR मतलब क्या, loss. Losses will exceed 30 crore with 5% probability. Losses will be within 30 crores with 95% probability. ध्यान से समझिएगा मेरा बात। Losses will exceed 30 crores. Losses will exceed 30 crores का मतलब क्या है कि मैंने आपको बताया 90, मैंने कुछ कुछ कैलकुलेशन किया, मैं आपको कैलकुलेशन इन कमिंग Classes सिखाऊंगा। मैंने कुछ कुछ कैलकुलेशन किया, कैलकुलेशन करके मेरा 95% Value at Risk निकल के आता है 30 करोड़। माने मैं क्या बोल सकता हूं कि लॉसेस 30 करोड़ के अंदर रहेंगे, इसका 95% प्रोबेबिलिटी है, एंड लॉसेस 30 करोड़ को एक्सीड करेंगे, इसका 5% प्रोबेबिलिटी है। बट मैंने आपको ये नहीं बताया कि अगर लॉसेस 30 करोड़ को एक्सीड करेंगे तो कितना जाएंगे। लॉसेस अगर 30 करोड़ को एक्सीड करेंगे तो कितना जाएंगे। इसीलिए VaR एक अच्छा मेजर है बट कंप्लीट मेजर नहीं है, क्योंकि लॉसेस अगर 30 करोड़ को एक्सीड करेगा तो कितना जाएगा, वो जो टेल है वो टेल कितना लंबा है ये मेरे को नहीं पता। ठीक है, मैं इसको रिलेट करना चाहूंगा ऑप्शंस के साथ में जो आप एफएमपी में पढ़ेंगे। ऑप्शन में दो चीज होते हैं, एक होता है बाय और एक होता है सेल। ऑप्शन सेलिंग का मतलब क्या होता है कि आपने कुछ एक प्रीमियम कलेक्ट किया है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आपने बैंक निफ्टी का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया, तो आपने 2000 रुपए का प्रीमियम खा लिया, 2000 रुपए का प्रीमियम खा लिया, अब आपका लॉस कितना भी हो सकता है। आपने कॉल ऑप्शन सेल किया है, मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको नुकसान होगा। आपने पुट ऑप्शन सेल किया है, मार्केट नीचे जाएगा तो आपको नुकसान होगा, ठीक है, क्योंकि आपने ऑप्शन सेल किया है। लेकिन नुकसान कितना होगा ये तो नहीं पता है ना, ठीक है। तो VaR क्या है, बहुत अच्छा मेजर है, ठीक है, but it's not a complete measure. उसके लिए हम लोग को expected shortfall, टेल VaR, ठीक है ना, टेल VaR मतलब क्या, टेल कितना लंबा होगा, कंडीशनल टेल VaR, इन सब मेजर्स के पास जाना पड़ता है। Is it okay? ठीक है ना। मैं आपको और एक एग्जांपल लेता हूं। 10% VaR is 80 crore। इसका मतलब क्या है, losses will exceed 80 crores with 10% probability.
Losses will be within 80 crores with 90% probability. माने आप 10% लिखो या आप 90% लिखो, 95% लिखो या फिर 5% लिखो, मतलब वही रहेगा। वॉर पॉजिटिव है मतलब नुकसान है, वॉर पॉजिटिव है मतलब नुकसान है। एक और चीज मैं आपको बताता हूं, 5% VaR is minus 25 crore. VaR negative है मतलब प्रॉफिट है, वॉर नेगेटिव है मतलब प्रॉफिट का बात कर रहे हैं। अब इसका इंटरप्रिटेशन अलग हो जाएगा, इसका इंटरप्रिटेशन रहेगा मिनिमम प्रॉफिट्स, या फिर ऐसे नहीं लिख के मैं ऐसे भी लिख सकता हूं। अब इंटरप्रिटेशन पूरा उल्टा हो जाएगा प्रॉफिट्स के केस में। Profits oblique fund value will exceed 25 crores with 95% probability. Profits oblique fund value will be within 25 crores with 5% probability. समझा? लॉस के केस में उल्टा था, losses will exceed with 5%। यहां मैं क्या बोल रहा हूं, प्रॉफिट 25 करोड़ से कम होगा, इसका 5% प्रोबेबिलिटी है। ये जो समझ गया ना भाई, उसका जो ये जो 30% जो वेटेज है ना, वो कभी भी अब आगे और दिक्कत उसको नहीं लगेगा। ठीक है, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। इज इट ओके? यहां तक, यहां तक पहले आप लोग कॉपी कर लीजिए। यस बोलिए।
सर ये कोई चैप्टर का नाम है क्या?
हाँ, इस चैप्टर का नाम अभी हम लोग टॉपिक में है वैल्यूएशन एंड रिस्क मॉडल, ठीक है। इसके अंदर मैं अभी मैं बताऊंगा, अभी मैं जनरल डिस्कशन कर रहा हूं, ठीक है। एक लाइन लिखिएगा, मैं आपको इसका दूसरा इंटरप्रिटेशन भी समझाता हूं। लिखिएगा एग्जाम्पल, लिखो, if an analyst says, if an analyst says for a given month, for a given month, the war is, for a given month, the war is dollars 1 million. For a given month, the war is dollars 1 million at 95% confidence level. Statement क्या है? War is dollars 1 million at 95% confidence level. ठीक है, अब लिखिएगा interpretation. Under normal conditions, notes एकदम प्रॉपर लिखना है। Under normal conditions in 95% of the months, under normal conditions in 95% of the months, 95% of the months का मतलब क्या हो जाएगा? 19 out of 20 months, comma, we expect, we expect the fund, we expect the fund in 95% of the months, 19 out of 20 months, we expect the fund to either earn a profit or lose no more than, to either earn a profit or lose no more than dollars 1 million. ठीक है, अब मैं आपको इसका एक बेसिक समझाता हूं, ठीक है, आप ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा स्टैट्स करूंगा बट आप ध्यान देंगे आपको समझ में आएगा, ठीक है। ये कॉपी हो गया ना सबका? ओके, देखिए ये है मेरा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, मेरे को चाहिए ये वाला पार्ट, समझ रहे हैं? राइट तरफ तो पॉजिटिव वैल्यूज आएंगे, मेरे को चाहिए कि इससे कम होने का प्रोबेबिलिटी है पांच परसेंट या फिर एक परसेंट, तो वो वैल्यू क्या होगा, वो वैल्यू क्या होगा मेरे को ये चाहिए। तो मैं कैसे चालू करता हूं, VAR ऑफ एक्स, अभी कुछ मत लिखना, is minus T, VAR of x is minus T, ठीक है। अब टी निकालना है मेरे को, मेरे को टी निकालना है। Probability x is less than t is, let's say suppose five, अगर 95% VAR बोलेगा तो पॉइंट जीरो फाइव, अगर 10% VAR बोलेगा तो पॉइंट वन। फॉर एग्जांपल 95% VAR बोला है तो अपने करेंगे zero point zero five. Now x follows normal mu comma sigma square. Normal distribution के दो पैरामीटर्स होते हैं, म्यू एंड सिग्मा स्क्वायर। अब इसको मेरे को स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा, इसको मेरे को स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा बिकॉज अपने को जो टेबल्स जो दिया हुआ है वो तो स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का दिया हुआ है। इसको स्टैंडर्डाइज कैसे करेंगे अपने? Probability z is less than t minus mu by sigma is what? point zero five. Z is less than बोला है, ध्यान दीजिएगा, z is less than बोला है, less than, z is less than बोल रहा है, तो लेस देन अगर अपने को बोल रहा है ना, तो मैं क्या बोल सकता हूं, z is less than minus one point six double four nine, ये वाला जो वैल्यू है इज पॉइंट जीरो फाइव, क्योंकि माइनस वन पॉइंट सिक्स ये रहा, अगर ये अपना स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है तो ये वाला वैल्यू होगा minus one point six double four nine, क्योंकि इसके पहले फाइव परसेंट ऑफ द एरिया है, इसके पहले five percent of the area है, समझ रहा है? ये जो शेडेड एरिया है ना फाइव परसेंट है, ये जो शेडेड एरिया है, ये जो शेडेड एरिया है, ये शेडेड एरिया फाइव परसेंट है, ये शेडेड एरिया फाइव परसेंट है। तो मैं अब दोनों को बराबर कर सकता हूं, इसको और इसको, है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया t minus mu by sigma is minus one point six double four nine. अब यहां से क्या सॉल्व करके t निकाल सकते हैं, यहां से क्या सॉल्व करके t निकाल सकते हैं? एंड t मेरा VAR है ना, माइनस t मेरा VAR है, माइनस t, माइनस t मेरा VAR है, ठीक है। तो ये एक मेथड है VAR निकालने का, ये एक बेसिक मेथड मैंने आपको सिखाया VAR कैसे निकालते हैं। अब इसको कॉपी करो, ये प्रूविंग आपके एग्जाम में नहीं आएगा, तीन चार मेथड्स है VAR निकालने के, वो मैं आपको अभी सब बता दूंगा, ठीक है ना।
ठीक है, इज इट ओके? सबसे पहला मेथड लिखना, Delta Normal VAR, ये होता है mu minus Z sigma into asset value. Z मतलब समझता है क्या होता है? जेड मतलब होता है ये वाला वैल्यू, ठीक है। तो सिग्मा उसमें मल्टीप्लाई हो रहा है और म्यू उधर जा रहा है, है ना? तो क्या हो रहा है, mu minus Z sigma into asset value. ये मेरा हो गया जेड वैल्यू, सोच के देखो, ये मेरा हो गया जेड वैल्यू, इसमें मल्टीप्लाई होके म्यू उधर जा रहा है ना, तो mu minus Z sigma into asset value. ये पहला मेथड हो गया Delta Normal VAR, ठीक है। अब लिखना coherent risk measures, coherent risk measures. सबसे पहला मोनोटोनिसिटी, मतलब लिखो, a portfolio with greater future returns, a portfolio with greater future returns will likely have less risk. A portfolio with greater future returns will likely have less risk. A portfolio with greater future returns will likely have less risk. ठीक है, for example, for example, let R be a set of random events. Let R be a set of random events and rho R, rho R to be the risk measure.
Sir ये क्या बीच में?
Rho R, R H O, rho
ये क्या होता है?
एक ग्रीक लेटर है, पी की तरह दिखता है, रो बोलते हैं इसको।
ये वो क्वांट में कोई उसका
हाँ, उसमें भी आता है यूज में, एक दो बार कंफर्टेबल हो जाओगे। Greek letters alpha, beta, gamma, जैसे देखो अल्फा, बीटा, गामा, थीटा, रो।
तो ये दोनों सेम है कि अलग है? दोनों का यूज सेम है कि डिफरेंट है?
नहीं नहीं, वो तो अलग अलग जगह अलग अलग मतलब हो सकता है।
ठीक है।
And rho R to be the risk measure for the random events, comma, then R be a set of random events and rho R be the risk measure for the random events. Then अब मोनोटोनिसिटी का मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो R1 is greater than equal to R2, then rho R1 will be less than equal to rho R2. पहले लिखो फिर मैं समझा दूंगा। दूसरा, ये पहला था, कोई भी risk measure कोहेरेंट तभी होगा जब ये चार प्रॉपर्टीज फॉलो होंगे। पहला प्रॉपर्टी है R1 greater than equal to R2, then rho R1 will be less than equal to rho R2, ठीक है। दूसरा, सब एडिटिविटी, सब एडिटिविटी लिखो, the risk of a portfolio, the risk of a portfolio is at most, the risk of a portfolio, the risk of a portfolio is at most equal, the risk of a portfolio is at most equal to the risk of the assets. The risk of a portfolio is at most equal to the risk of the assets within the portfolio. The risk of a portfolio is at most equal to the risk of the assets within the portfolio. The risk of a portfolio is at most equal to the risk of the assets within the portfolio. ठीक है, इसका मतलब क्या है? Rho R1 plus R2 should be less than equal to rho R1 plus rho R2. ठीक है, तीसरा, पॉजिटिव homogeneity. Positive homogeneity. The size of a portfolio beta will impact will impact the size of its risk. The size of a portfolio beta will impact the size of its risk. For all beta greater than 0, rho beta R is equal to beta rho R. The size of a portfolio beta will impact the size of its risk. Rho beta R is beta rho R. Last one. Number 4. Translation invariance. The risk of a portfolio, the risk of a portfolio is dependent, the risk of a portfolio is dependent on the assets within the portfolio. The risk of a portfolio is dependent on the assets within the portfolio. The risk of a portfolio is dependent on the assets within the portfolio.
The risk of a portfolio is dependent on the assets within the portfolio. Write down. For all constants, C, what is C? Representing cash, rho C plus R is rho R minus C. पढ़ो इसको, क्या लिखा है पढ़ो, रीड करिए क्या लिखा है, दो मिनट का टाइम दीजिए। यहाँ पर एक्चुअली बहुत सारे एग्जाम्पल दिया, वही सोच रहा हूँ कौन सा लिखवाऊं। हाँ मैं वही मैं वही एग्जाम्पल के थ्रू एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहा हूँ। देखो बहुत सिंपल है।
R one greater than R two, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है, आर वन बड़ा है, आर टू छोटा है, ये रिटर्न लेवल्स है। तो खराब कौन सा पोर्टफोलियो है, आर टू। आर टू खराब पोर्टफोलियो है ना, क्योंकि उसमें कम रिटर्न आ रहा है। तो अगर आर टू खराब पोर्टफोलियो है तो बहुत सिंपल सी बात है कि रिस्क आर टू में ज्यादा होगा। अभी अपने रिटर्न के हिसाब से नहीं, रिस्क के हिसाब से देखेंगे कि जो पोर्टफोलियो में खराब आउटकम है वो पोर्टफोलियो रिस्की है, सिंपल सा बात है, ठीक है। लिखो, लिखो, नोट्स में लिखो। Number one, if one portfolio, if one portfolio always performs worse than another, if one portfolio always performs worse than another, if one portfolio always performs worse than another, it is riskier, it is riskier. अब रिस्क से क्या मतलब है, कोई बता सकता है? रिस्क से क्या मतलब है? रिस्क से मतलब है it will require more capital. Risk से हमारा मतलब है कि उसमें कैपिटल की दरकार ज्यादा पड़ेगी, ठीक है। ये भी लिख लो, जिसमें खराब आउटकम होगा उसका रिस्क ज्यादा होगा, ओके, एंड उसमें कैपिटल का दरकार ज्यादा पड़ेगा। देखो ये वाला तो बहुत ही सिंपल है, ये वाला risk measure क्या बोलता है, कोई बता सकता है? ट्रांसलेशन इनवेरिएंस बताओ, सोच के देखो। मैंने बोला है rho C plus R is rho R minus C. भाई जिसके पास पैसा ज्यादा है उसके पास में कुशन भी तो ज्यादा होगा, ठीक है। कैश मतलब क्या, कैपिटल ज्यादा है मेरे पास तो मैं ज्यादा रिस्क सह सकता हूं, इसलिए रिस्क कटेगा ना, कैश होने से तो रिस्क कटेगा। लिखो लिखो, इसमें ना एक काम करना, फोर लिख देना, फोर लिख देना तो इजी रहेगा, क्योंकि फोर्थ पॉइंट का मैं लिखवा रहा हूं।
Cash provides cushion against losses. Cash provides cushion against losses. Cash provides cushion against losses. Cash provides cushion against losses and can be regarded and can be regarded as a substitute for capital. Cash provides cushion against losses and can be regarded can be regarded as a substitute for capital. ठीक है, एक जो ये वाला जो है ये तो बहुत ही सिंपल है, ये मैं नहीं लिखवाऊंगा। ये वाला जो है इसमें तो कुछ भी नहीं है। आप एक बात सोचो, आपके पास में एक करोड़ है, मेरे पास में दस हजार रुपया है, तो ऑब्वियस बात है एक करोड़ में रिस्क, मैंने ऐसा समझ लो कि किसी के पास में मान लो पांच लाख है और किसी के पास में मान लो दस लाख है, तो दस लाख वाले का रिस्क डबल हो गया ना, पांच लाख वाले से दस लाख वाले का रिस्क डबल हो गया। तो वही मैंने बोला है बीटा इंटू रो आर। ठीक है, और एक कौन सा बच गया? अच्छा, ये वाला जो बोल रहा है कि rho R one plus R two should be less than rho. अब देखो आज मैं क्या करता हूं, मैं FRM पढ़ाता हूँ, Actuaries में बहुत सारे पेपर्स पढ़ाता हूँ, सीए पढ़ाता हूँ, तो डाइवर्सिफाई करके रखा हूँ। तो ऑब्वियस बात है कभी FRM में स्कोप ज्यादा आएगा तो यहाँ एडमिशन ज्यादा होगा, Actuaries में कम हो जाएगा, सीए में कम हो जाएगा, कभी सीए में स्कोप तो डाइवर्सिफिकेशन करने से तो रिस्क कटेगा ना। आप इंडिविजुअल रिस्क का अगर सम करोगे तो वो तो ज्यादा होगा कंपेयर टू द पोर्टफोलियो, या फिर उसके बराबर होगा। कब बराबर होगा? If the assets are perfectly correlated. Perfectly correlated का मतलब क्या है कि भाई तुम जितना से बढ़ेगा हम भी उतना से ही बढ़ेगा। तो अगर एसेट्स परफेक्टली कोरिलेटेड है, फॉर एग्जांपल ऐसा समझो कि मार्केट ऊपर जाएगा तो तुम अगर ऊपर जाएगा तो हम भी ऊपर जाएगा, तुम नीचे जाएगा तो हम भी नीचे जाएगा। तो अभी यहां पर क्या हो रहा है, डाइवर्सिफिकेशन करने से तो रिस्क कटेगा, तो जो पोर्टफोलियो का जो रिस्क है वो कम होगा कंपेयर टू इंडिविजुअल एसेट्स। तो ऐसा risk measure जो चारों को सेटिस्फाई करे उसको बोलते हैं Coherent risk measure. ठीक है, ऐसा risk measure जो चारों को सेटिस्फाई करे उसको बोलते हैं coherent risk measure. Is it clear to all of you? Shivam ठीक है, ये क्लियर है? शिवम तुम्हारा FRM का रजिस्ट्रेशन हो गया?
चार मेरे को बोल रहे हो क्या?
हाँ तुमको बोला शुभम।
अभी नहीं हुआ, एक दो दिन में होगा।
अच्छा ठीक है, तुम ग्रुप में तो हो ना?
ये चार आपने कौन कौन? हाँ।
हाँ बोलो।
चार कौन कौन सी चीज बताई आपने?
चार बताया ना अभी मैंने, monotonicity, sub additivity, portfolio homogeneity and translation invariance.
ठीक है।
Okay,
एक बार ये नोट नोट्स में फर्स्ट वाला पॉइंट रिपीट करना ना, मेरे को आवाज नहीं आई थी।
okay. If one portfolio, if one portfolio, if one portfolio always performs, if one portfolio always performs worse than another, if one portfolio always performs worse than another, it is riskier. It is riskier. It will always require more capital. It is riskier, requires more capital.
Okay.
ठीक है?
हाँ।
Next, put the heading expected shortfall. Yes, Rohit.
Sir monotonicity में ग्रेटर फ्यूचर रिटर्न्स है तो लेस रिस्क कैसे होगा, ज्यादा रिस्क होगा।
नहीं नहीं, वैसे नहीं देखना अपने को, रिस्क के हिसाब से देखना है। आपने क्या बोल रहे हैं, एक पोर्टफोलियो का खराब रिटर्न आ रहा है, एक पोर्टफोलियो का अच्छा रिटर्न आ रहा है, तो जिसमें खराब रिटर्न आ रहा है उसमें अपने को डर ज्यादा रहेगा ना, इसलिए वो ज्यादा रिस्की हुआ, ये अपने समझ रहे हैं। खराब रिटर्न मैंने जैसे तुम ये समझो ना, मैं बोलता हूँ फ्यूचर में एक पोर्टफोलियो में डगमग रिटर्न है, एक पोर्टफोलियो में अच्छा रिटर्न है, तो अच्छा इन द सेंस मतलब कम रिस्की, एंड खराब इन द सेंस मतलब बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होगा, ठीक है ना, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा, तो इसलिए उसमें कैपिटल का दरकार ज्यादा पड़ेगा। अब जैसे तुम बिजनेस की तरह सोचो कि भाई मैं एक ऐसा बिजनेस करने जा रहा हूं जिसमें आउटकम खराब आ सकता है, तो वो ज्यादा खराब मतलब ही तो लोग रिस्क सोचेंगे ना, ये समझो, ठीक है। एक अपना फंडा क्या बोलता है कि रिटर्न ज्यादा तो रिस्क भी ज्यादा, रिटर्न कम तो रिस्क भी कम। वो नहीं बोल रहा मैं, बोल रहा हूं जो पोर्टफोलियो में खराब आउटकम आएगा उसमें अपने को कैपिटल का दरकार ज्यादा पड़ेगा, और जहां पर कैपिटल का दरकार ज्यादा पड़ेगा वो मतलब ज्यादा रिस्की।
ठीक है, मैंने आपको क्या बताया VAR के बारे में कि अगर आप मान लीजिए VAR में, VAR में लॉसेस एक्सीड कर रहा है 30 करोड़ को 5% प्रोबेबिलिटी से, तो लॉस एक्सीड होके कितना हो जाएगा ये नहीं पता है, इसीलिए अपने को एक स्टेप आगे जाना पड़ेगा और अपने को समझना पड़ेगा expected shortfall, अपने को समझना पड़ेगा expected shortfall के बारे में। ठीक है, लिखो वन प्रॉब्लम विथ VAR, थोड़ा नोट्स लिखेंगे तो बेटर रिवीजन के टाइम पे काम आएगा। One problem with VAR, one problem with VAR is that, one problem with VAR is that it does not say anything. One problem with VAR is that it does not say anything. It does not say anything about how bad. It does not say anything about how bad losses might be. How bad losses might be when they exceed the VAR level. One problem with VAR is that it does not say anything about how bad losses might be when they exceed the VAR level. मैं रिपीट कर रहा हूं, one problem with VAR is that it does not say anything about how bad losses might be when they exceed the VAR level. Full stop. अब मैं आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूं। एग्जांपल ये समझ लो, 99% VAR डॉलर्स 20 मिलियन है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ? Losses will exceed 20 million dollars with 1% probability and losses will be within 20 million dollars, इसका वन पर, uh, 99% probability है। माने 20 मिलियन को एक्सीड करेगा 1% के साथ, 20 मिलियन के नीचे रहेगा लॉस 99% के साथ, यही इसका मतलब है, ठीक है। अब इसका इंटरप्रिटेशन लिखो।
Number one, if the loss is greater than, if the loss is greater than, if the loss is greater than dollars 20 million, if the loss is greater than dollars 20 million, if the loss is greater than dollars 20 million, comma, it is inconceivable. If the loss is greater than dollars 20 million, it is inconceivable that it will be greater than dollars 30 million. It is inconceivable that it will be greater than dollars 30 million. ये एक तरीका, मेरा बात समझो, मेरे को तो ये इंफॉर्मेशन है ही नहीं ना। अब मान लेते हैं मेरे को इंफॉर्मेशन है, पहला केस में इंफॉर्मेशन ये है कि लॉसेस एक्सीड करेंगे बट 30 मिलियन क्रॉस नहीं करेंगे। क्या लग रहा है, सेफ? अब दूसरा देखो, if the loss is greater than, if the loss is greater than, if the loss is greater than dollars 20 million, if the loss is greater than dollars 20 million, comma, it is most likely to be dollars 100 million. अब समझा क्यों expected shortfall चाहिए? कि लॉसेस अगर वॉर को एक्सीड करेगा तो ऑन एवरेज कितना हो सकता है। Now when I may, when I say average, तो फॉर एग्जांपल अभी 100 मिलियन है, ठीक है ना, तो 20 को क्रॉस करके 100, तो एक्स्ट्रा कितना है? एक्स्ट्रा कितना है? 80। तो 80 होगा, इसका एक प्रोबेबिलिटी है ना।
अस्सी होगा इसका एक प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी क्या है, वन परसेंट मान लो, प्रोबेबिलिटी मान लो वन परसेंट हो सकता है, पॉइंट फाइव परसेंट मान लेते हैं, पॉइंट एट परसेंट है, ठीक है ना। तो अस्सी इंटू पॉइंट एट परसेंट करेंगे तो अपना एक छोटा फिगर आएगा, राइट। तो एक्सपेक्टेड मतलब क्या, एक्सपेक्टेड मतलब प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करना है, सही समझो। एक होता है कंडीशन, एक चीज समझो, मैं बोल रहा हूं नॉमिनल अमाउंट कितना है अस्सी, एक्सपेक्टेड Shortfall मतलब क्या कि भाई अस्सी होगा, इसका प्रोबेबिलिटी कितना है, तो प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करके बताओ, सिक्स आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी है वन बाय सिक्स, तो एक्सपेक्टेड क्या है one, six into one by six ना, तो सिक्स इंटू वन बाई सिक्स तो वन होता है। सौ रुपया आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव, तो कितना आएगा एक्सपेक्टेड फिफ्टी। दस रुपया जाएगा, इसका प्रोबेबिलिटी है दस परसेंट, तो कितना जाएगा ऑन एवरेज एक रुपया, बट जाएगा तो कितना जाएगा, एक रुपया जाएगा ना, दस रुपया जाएगा, दस रुपया, समझा। तो एक्सपेक्टेड Shortfall के बारे में आप लिखवा रहे, लिखो expected shortfall, expected shortfall is the expected loss, expected shortfall is the expected loss conditional, expected shortfall is the expected loss conditional that the loss is greater than the VaR level, conditional that the loss is greater than the VaR level, conditional that the VaR is, एक second, I'm really sorry, एक second, expected shortfall is the expected loss, मैं लिख देता हूं, expected shortfall is the expected loss conditional that the loss is greater than the VaR level, conditional that the loss is greater than the VaR level. Okay, now one example, then we'll end the class.
Example, X follows normal minus 20 comma 30 square. Now what is the formula for expected shortfall for normal distribution? Mu plus sigma e to the power minus u square by 2 by 1 minus x root 2 pi. Now some of the formulas are a bit complex, but you need to learn. Over time, I will tell you how these are coming, but for practice, you need to be learning few formulas.
ये e to the power minus v two by two.
I'll tell you, I'll tell you, I'll tell you, I'll tell you. तो बेसिकली लिखो u क्या है, पहले ये लिखो। म्यू और सिग्मा तो पता है। U क्या है? Point in the standard normal distribution. Point in the standard normal distribution that has a 100 minus x percent probability of being exceeded. ठीक है, तो ध्यान देना। अब अगर मैं x को मानता हूं 99%, तो मेरा u क्या हो जाएगा? मतलब 99% नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का जो वैल्यू होता है दैट इज 2.326। ये आपको स्टैंडर्ड टेबल्स, जब आप FRM का एग्जाम देने जाएंगे ना, आपको साइड में जेड टेबल्स पूरा दे देगा, तो वो जेड टेबल्स में आपको ये सब वैल्यूज मिल जाएंगे। बट नॉर्मल यही होता है, देखो ना, 1% का ये होता है, 5% का हो, ये 1% वैल्यू है, 5% का 1.6449 एंड 2.5% का होगा 1.96।
ठीक है, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। तो ये बेसिक बेसिक वैल्यूज है जो आपको ओवर टाइम याद हो जाएंगी, ठीक है। अब जैसे आपको एक्स नाइन, हाँ हाँ हाँ, जेड वैल्यू, जेड वैल्यू, हाँ जेड वैल्यू है।
ये confidence लेवल वही हो गया 95%।
बेसिकली इसका मतलब क्या होता है कि probability z will be less than minus one point nine six, इसका प्रोबेबिलिटी है zero point zero two five, and probability z will be greater than one point nine six, इसका प्रोबेबिलिटी है zero point zero two five, ठीक है ना। तो अब ध्यान देना, तो मेरे को म्यू पता है, मेरे को सब कुछ पता है, राइट, मेरे को यू भी पता है। लाइक यू क्या है, point in the standard normal distribution that has a hundred minus x percent probability of being exceeded. X पता है क्या है, तो probability z is greater than two point three two six, इसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा, zero point zero one, ठीक है ना। अब कर लेते हैं सॉल्व, तो फॉर्मूला में लगाइए, तो फॉर्मूला में लगाने से क्या होगा, फॉर्मूला में लगाइए इसको, minus twenty plus thirty into e to the power minus u square two point three two six square by two whole divided by point zero one into root under two into three point one four one six. Pi मतलब क्या होता है, twenty two by seven. Pi मतलब क्या होता है, twenty two by seven. Solve करके बताइए कितना आ रहा है ये। सब लोग टेक्सास B A two plus instrument ले लेगा, Financial कैलकुलेटर। मैंने सारा कैलकुलेटर वीडियोस दे दिया है, फटाफट से कैलकुलेटर ले लीजिए। एक और जो प्रॉब्लम होता है वो ये होता है कि बच्चा आखिर तर महंगा है बोल के कैलकुलेटर नहीं खरीदता है, और कैलकुलेटर जो नहीं खरीदता है फिर एग्जाम में उसका सेटअप माने प्रॉब्लम होता है, उसको हाथ नहीं बैठता है कैलकुलेटर में। अभी तो मैंने बहुत कम वीडियोस दिया है कैलकुलेटर का, और भी ज्यादा मैं दे दूंगा, पूरा मास्टर हो जाएगा तुम लोग कैलकुलेटर में। कितना आ रहा है बताइए?
ट्वेंटी फोर आवर्स में रिकॉर्डिंग में डल जाएगा। 59.96 आ रहा है क्या? ठीक है, हुआ ये। सबसे पहले 2.326 का स्क्वायर करो, डिवाइड बाय 2 करो, फिर प्लस माइनस वाला बटन दबाओ, फिर एक्सपोनेंशियल में जाओ, ठीक है। फिर तुम क्या करो, ऊपर वाला वैल्यू को स्टोर भी कर सकते हो, फिर नीचे वाला कैलकुलेट कर लो, फिर उसको स्टोर कर लो, फिर जो पहले वाले में स्टोर किया डिवाइड बाय दूसरा वाला, फिर इंटू थर्टी, फिर माइनस ट्वेंटी, वैसे करके आंसर आ जाएगा। आ रहा है आंसर? कैलकुलेटर चलाना भी एक कला है, इतना इजी नहीं है कैलकुलेटर चलाना, वो ओवर टाइम ही होगा। अभी अभी छोटा छोटा कर पाओगे, फिर जब पूरा करोगे, मेरा सारा वीडियोस देखोगे धीरे धीरे, तब होगा। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you all of you. And कल का जो क्लास टाइम है मॉर्निंग में मंडे टू फ्राइडे वो फिक्स है, जो एफएमपी का क्लास है वो तो हो ही रहा है सुबह 9 बजे, और मेरा जो क्लास होगा उसका मैं टाइमिंग कल बता दूंगा, ठीक है। Thank you.
Sir,
yes.
Sir वो FRM के एग्जाम के लिए वो अ, जो लोकेशन बुक कर।